अलो फ्रेंड्स वेल्कम तो गुर्वाशिस्विजन आज मैं आपके साथ शेयर करने चाहरे हूं मेथी का तेपला रेसिपी जिसके लिए हमें चाहिए एक बाउन मेथी डेट सो क्राम के करीब मैंने मेथी ली है जिसको मैंने अच्छी तरह से दो के काट के रखी हुई है तो आप दही भी ले सकते हो रूटीन मसाले लगेंगे तेल और केहुं का आटा सब्सक्राइब यह केहुं के आटे में तेल डालूनी एक टेबल स्कून टेल डाले ले आए हम इसके बाद पेसम रूटीन मसाले कर देते हैं स्काद में सार हम नमक डालेंगे फल्दी हाफ टी स्पून नान मेज एक टी स्पून दन्याजी रगा पावडर एक टी स्पून और यह सब चीजों को हम इस खर लेंगे अच्छी तरोस्ते और मिस्स कभी के पावडर यह पाजी और हरा दन्याज दूनों एड़ कर देते हैं जियान रखेगा कि इसमें भी थोड़ा पानी का प्रोपोर्शन जो है अगर रह गया है तो इसमें पानी कम ही एड़ करना पड़ेगा तो आप ज्याम से पानी एड़ करना ताकि यह एक दम लूज ना हो जाए आटा अब हम मैंने यह बटर में किया है वह बटर मिल्स में भी पानी का प्रोपोर्शन रहता है तो ज्यादा हमको पानी तालने भी जरूर पड़ेगी ही नहीं अब हम इसका डव रेड़ी कर देते हुए तो यह आप देख सकते हो सिर्फ मैंने जो बटर में जीतना लिया था उतना लेने से ही इतना सारा पाइंडिंग हो गया है तो मुझे से थोड़ा सा ही पानी एड़ करना पड़ेगा और अब हम इसको पाइन कर लेंगे तो यह देखे यह ताव रेड़ी हो गया है अब हम इसके पोड़े पुझे सुर्या बन रहेंगे और इसके तेपला बेलेंगे अब तो इसको बेलेंगे तो अब मैं पेपला बेल देऊं थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसको बेलेंगे इस तरह से बेलना है जैसे हम परोठे बनाते है इसी तरह से बेल के इसको रेड़ी करना है ये देखिए थोड़ा सा ही तेल एक ड्रॉप लगाने से एकदम इजी ये आप उठा पाओगे तो ये देखिए ये थेपला रेडी है अब मैं दूसरा भी रेडी कर देती हूँ तो इस तरह से दूसरा थेपला भी आप रेडी कर दीजिए अब दूसरा थेपला रेडी हो गए है तो इसको हम सेखेंगे अब मैं तवे पे थोड़ा सा तेल डालूँगी और स्प्रेड कर दूँगी अब मैं थेपला सेखने के लिए रख देती हूँ एक साइड इसका सेखेंगे और जहां तक वाइट ना हो जाए पी तब तब हम इसको सेखेंगे तो यह आप देख सकते हो असी तरह से शिख गया है तो दूसरी तरफ भी हम सेखने के लिए रख देते हैं अब दूसरी तरफ भी शिख गया है तो मैं टर्ल करके इसमें तेल डालूँगी वन टीश्पून टेल डालेंगे और शेख लेंगे आप द्यान लखना कि यह हमने बेसं डाला है और तही तो इसकी वज़े से यह बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और प्लस बाजी में पी मोईस्चर रहता है तो यह खाने में बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे अब हम दूसरा भी रेडी कर देते हैं यह देखिए दूसरा थेपला भी एक तरफ से यह सीख गया है और दूसरी तरफ भी अब हम इसको पलड़ देंगे और तेल डालके सेख लेना है गैस की आज स्लो से मीडियम रखेंगे हम और एकडम हलके हाथ से इसको प्रेस करेंगे ताकि यह कच्चा ना रह जाए अब हम इसको सर्व करेंगे तो सर्विंग प्लेट में ले लेते हैं तो यह देखिए एकडम सौप थेपला रेडी है इसको हम अचार के साथ सर्व कर सकते हैं सौस के साथ भी खा सकते हैं और अगर आप चाहो तो सुबह ब्रेकफास्ट में दूद के साथ भी इसको एंजोई कर सकते हैं अगर आपको मे के लिए रेसीपी पसंद आती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना थेंक यू